रसपान कीजिए आज Jethmaasmahatmya के छठे अध्याय का।
आज के अध्याय में दिंडी के वृतांत में आपको बहुत ही सुंदर कथा सुनने को मिलेगी, तो उम्मीद करती हूँ आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखेंगे। और आज के लिए आपका प्रश्न है कि भगवान सूर्य नारायण के रथ में कितने घोड़े होते हैं? आप प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। तो रसपान करते हैं आज के अध्याय का। श्री ब्रह्मा जी कहते हैं, हे महादेव, इस प्रकार अमित ओजस्वी भगवान भास्कर की रथ यात्रा करने वाला और दूसरे से करवाने वाला व्यक्ति परार्ध वर्षों तक अर्थात ब्रह्मा जी की आधी आयु तक सूर्यलोक में वास करता है। उस व्यक्ति के कुल में न कोई दरिद्र होता है और न कोई रोगी। सूर्य भगवान के अभ्यंग के लिए घी समर्पण करने वाले तथा अनेक प्रकार का तिलक करने वाले व्यक्ति को सूर्यलोक की प्राप्ति होती है। गंगा आदि तीर्थों से जल लाकर जो सूर्य नारायण को स्नान कराता है वह वरुण लोक में निवास करता है। लाल रंग का भात और गुड़ का नैवेद्य समर्पित करने वाला व्यक्ति प्रजापति लोक को प्राप्त करता है। भक्ति पूर्वक सूर्य नारायण को स्नान कराकर पूजन करने वाला व्यक्ति सूर्य लोक में निवास करता है। जो व्यक्ति सूर्य देव को रथ चढ़ाता है, रथ के मार्ग को पवित्र करता और पुष्प, तोरण, पताका आदि से सजाता है, वह वायु लोक में निवास करता है। जो व्यक्ति नृत्य गीत आदि के द्वारा वृहद उत्सव मनाता है वह सूर्य लोक को प्राप्त करता है। जब सूर्य देव रथ पर विराजमान होते हैं उस दिन जागरण करने वाला पुण्यवान व्यक्ति निरंतर आनंद प्राप्त करता है। जो व्यक्ति भगवान सूर्य की सेवा आदि के लिए व्यक्ति को नियोजित करता है अर्थात आमंत्रित करता है, वह सभी कामनाओं को प्राप्त कर सूर्यलोक में निवास करता है। रथारूढ़ भगवान सूर्य का दर्शन करना तो बहुत ही बड़े सौभाग्य की बात है। जब रथ की यात्रा उत्तर अथवा दक्षिण दिशा की ओर होती है उस समय दर्शन करने वाला व्यक्ति धन्य होता है। और जिस दिन रथ यात्रा हो उसके साल भर बाद उसी दिन पुनः रथ यात्रा करनी चाहिए। यदि वर्ष के बाद यात्रा ना करा सके तो बारहवें वर्ष अतिशय उत्साह के साथ उत्सव संपन्न कर यात्रा संपन्न करानी चाहिए। बीच में यात्रा फिर नहीं करानी चाहिए। इस बीच इंद्रध्वज के उत्सव में भी यदि विघ्न हो जाए तो बारह वर्ष में ही उसे संपन्न करना चाहिए, उससे पहले नहीं। जो व्यक्ति रथ यात्रा की व्यवस्था करता है वह इंद्रादि लोकपाल के सायुज्य को प्राप्त करता है और यात्रा में विघ्न करने वाले व्यक्ति मंदेह जाति के राक्षस हो जाते हैं। सूर्य नारायण की पूजा किए बिना जो अन्य देवताओं की पूजा करता है वह पूजा ही निष्फल है। रथ यात्रा के समय जो सूर्य नारायण का दर्शन करता है वह निष्पाप हो जाता है। षष्ठी, सप्तमी, पूर्णिमा, अमावस्या और रविवार के दिन दर्शन करने से बहुत पुण्य होता है। आषाढ़, कार्तिक और माघ की पूर्णिमा को दर्शन करने से अनंत पुण्य की प्राप्ति होती है। इन तीनों मासों में भी रथ यात्रा करनी चाहिए और इनमें भी कार्तिकी अर्थात कार्तिक पूर्णिमा को विशेष फलदायक होने से महाकार्तिकी कहा गया है।
इन समयों में उपवास कर जो भक्ति पूर्वक भगवान की आराधना करता है और व्रत रखता है, वह सद्गति को प्राप्त होता है। संसार पर अनुग्रह करने के लिए प्रतिमा में स्थित होकर सूर्यदेव स्वयं पूजन ग्रहण करते हैं और जो व्यक्ति मुंडन कराकर स्नान, जप, होम, दान आदि करता है, वह दीक्षित हो जाता है। सूर्य भक्त को अवश्य ही मुंडन भी कराना चाहिए। जो व्यक्ति इस प्रकार दीक्षित होकर सूर्य नारायण की आराधना करता है, वह परम गति को प्राप्त होता है। महादेव जी, इस रथ यात्रा के विधान का मैंने वर्णन किया। इसे जो भी पढ़ता है, सुनता है, वह सभी प्रकार के रोगों से मुक्त हो जाता है और विधि पूर्वक रथ यात्रा का संपादन करने वाला व्यक्ति सूर्य लोक को जाता है। रथ सप्तमी तथा भगवान सूर्य की महिमा का वर्णन भी अब आप सुनिए। श्री ब्रह्मा जी कहते हैं, हे रुद्र, माघ मास के शुक्ल पक्ष की षष्ठी तिथि को उपवास करके गंध आदि उपचारों से भगवान सूर्य नारायण की पूजा कर रात में उनके सामने शयन करना चाहिए। सप्तमी में प्रातःकाल विधि पूर्वक पूजा करें और उदारता पूर्वक ब्राह्मणों को भोजन कराए। इस प्रकार से एक वर्ष तक सप्तमी को व्रत रखकर रथ यात्रा करे। कृष्ण पक्ष में तृतीया तिथि को एक भुक्त, चतुर्थी को नक्त व्रत, पंचमी को अयाचित व्रत, षष्ठी को पूर्ण उपवास तथा सप्तमी को पारण करे। रथस्थ भगवान सूर्य की भलीभांति पूजा कर स्वर्ण तथा रत्नादि से अलंकृत तथा तोरण पताकाओं से सुसज्जित रथ में सूर्य नारायण की प्रतिमा की स्थापना कर ब्राह्मण की पूजा करके उसका दान कर देना चाहिए। स्वर्ण के भाव में चांदी, ताम्र, आटे आदि का रथ बनाकर आचार्य को दान करें। हे महादेव, यह सप्तमी तिथि बहुत ही उत्तम है। पापों का हरण करने वाली इस रथ सप्तमी को, जो कि माघ मास की सप्तमी तिथि होती है, उस दिन भगवान सूर्य के निमित्त किया गया स्नान, दान, होम, पूजा आदि सत्कर्म हजार गुना फलदायक हो जाता है। साथ ही ज्येष्ठ मास की सप्तमी तिथि को, जिसे भानु सप्तमी कहा जाता है, इस दिन जो भी भक्त विधि विधान से सत्कर्म करता है, भगवान सूर्य नारायण की पूजा करता है, उसके जन्मों जन्मों के पापों का नाश हो जाता है। इस सप्तमी के महात्म्य का भक्ति पूर्वक श्रवण करने वाला व्यक्ति ब्रह्म हत्या के पाप से भी मुक्ति पा जाता है। सुमंतु मुनि ने कहा,
Whatever you do, it's better with a website. Introducing Hostinger Website Builder, the fast and easy website builder optimized for online success. Grab a template, then simply drag and drop what you need wherever you need it. Want to sell online? The website builder has a range of e-commerce features at zero commission. Start making money immediately. Need some help getting noticed? Fire up the AI SEO keyword generator to optimize your site for search engines fast. Craft a visual identity for your site with the AI logo maker and help it find its voice with the AI text generator. And check out the heat map. It'll show you how to grab your audience's attention. We are with you every step of the way. Hostinger website builder. It's easier done than said. 3, 2, online. Literally.
हे राजन, इस प्रकार रथ यात्रा का विधान बताकर ब्रह्मा जी अपने लोक को चले गए और रुद्र देवता भी अपने धाम को चले गए। अब आप और क्या सुनना चाहते हैं ये भी बताइए। राजा शतानीक कहने लगे, हे महाराज, सूर्य देव के प्रभाव का मैं कहाँ तक वर्णन करूं, क्योंकि उन्हीं के अनुग्रह से युधिष्ठिर आदि मेरे पितामहों को सभी प्रकार का दिव्य भोजन प्रदान करने वाला अक्षय पात्र मिला था, जिससे वन में भी वे ब्राह्मणों को संतुष्ट किया करते थे। जिन भगवान सूर्य की देवता, ऋषि, सिद्ध तथा मनुष्य आदि निरंतर आराधना करते हैं तथा उन भगवान भास्कर के महात्म्य को अनेकों बार सुनते हैं, किंतु मुझे उनका महात्म्य अनेकों बार सुनते सुनते भी तृप्ति नहीं होती। जिनसे ये संपूर्ण विश्व उत्पन्न हुआ है तथा जिनके उदय होने से ही सारा संसार चेष्टावान होता है, जिनके हाथों से लोक पूजित ब्रह्मा जी और विष्णु तथा ललाट से शंकर जी उत्पन्न हुए हैं, उनके प्रभाव का वर्णन भला कौन कर सकता है। अब मैं ये सुनना चाहता हूँ कि जिस मंत्र, स्तोत्र, दान, स्नान, जप, पूजन, होम, व्रत तथा उपवास आदि कर्मों के करने से भगवान सूर्य प्रसन्न होकर सभी कष्टों को निवृत्त करते हैं अर्थात दूर करते हैं और संसार सागर से मुक्त करते हैं, आप उन्हीं उत्तम मंत्र, स्तोत्र, रहस्य, विद्या, पाठ, व्रत आदि को बताइए जिनसे भगवान सूर्य का कीर्तन हो और जिह्वा धन्य हो जाए, क्योंकि जिह्वा भी वही धन्य होती है जो भगवान सूर्य का स्तवन करती है। सूर्य की आराधना के बिना ये शरीर तो व्यर्थ है। एक बार भी सूर्य नारायण को प्रणाम करने से प्राणी का भवसागर से उद्धार हो जाता है। रत्नों का आश्रय मेरु पर्वत, आश्रयों का आश्रय आकाश, तीर्थों का आश्रय गंगा और अन्य सभी देवताओं के आश्रय भगवान सूर्य हैं। हे मुने, इस प्रकार अनंत गुणों वाले भगवान सूर्य के महात्म्य को मैंने बहुत बार सुना है। देवगण भी भगवान सूर्य की ही आराधना करते हैं, ये भी मैंने सुना है। अब मेरा यही दृढ़ संकल्प है कि संपूर्ण प्राणियों के हृदय में निवास करने वाले तथा स्मरण मात्र से समस्त पाप तापों को दूर करने वाले भगवान सूर्य की भक्तिपूर्वक उपासना कर मैं भी संसार से मुक्त हो जाऊं। अब सुनिए भगवान सूर्य द्वारा योग का वर्णन और ब्रह्मा जी द्वारा दिंडी को दिया गया क्रिया योग का उपदेश। सुमंतु मुनि कहते हैं, हे राजन, ऋषियों को जिस प्रकार ब्रह्मा जी ने सूर्य नारायण की आराधना के विधान का उपदेश दिया था उसे मैं सुनाता हूँ, ध्यान पूर्वक सुनो। किसी समय ऋषियों ने ब्रह्मा जी से प्रार्थना की थी कि हे महाराज, सभी प्रकार की चित्तवृत्ति के निरोध रूपी योग को आपने कैवल्य पद देने वाला कहा है, किंतु यह योग अनेक जन्मों की कठिन साधना के द्वारा ही प्राप्त हो सकता है, क्योंकि इंद्रियों को बलात् आकृष्ट करने वाले विषय अत्यंत दुर्जय हैं। मन किसी प्रकार से स्थित नहीं होता, राग द्वेष आदि दोष नहीं छूटते और पुरुष भी अल्पायु होते हैं।
इसलिए योग सिद्धि का प्राप्त होना अतिशय कठिन है। अतः आप ऐसे किसी साधन का उपदेश कीजिए जिससे बिना परिश्रम के ही निस्तार हो सके। तब ब्रह्मा जी कहने लगे, हे मुनीश्वरों, यज्ञ, पूजन, नमस्कार, जप, व्रतोपवास और ब्राह्मण भोजन आदि से सूर्य नारायण की आराधना करना ही इसका मुख्य उपाय है। यह क्रिया योग है। मन, बुद्धि, कर्म, दृष्टि आदि से सूर्य नारायण की आराधना में तत्पर रहे। वे ही परब्रह्म, अक्षर, सर्वव्यापी, सर्वकर्ता, अव्यक्त, अचिंत्य और मोक्ष को देने वाले हैं। अतः आप उनकी आराधना कर अपने मनोवांछित फल को प्राप्त करें और भवसागर से मुक्त हो जाएं। ब्रह्मा जी से यह सुनकर मुनिगण सूर्य नारायण की उपासना रूप क्रिया योग में तत्पर हो गए। हे राजन, विषयों में डूबे हुए संसार के दुखी जीवों को सुख प्रदान करने वाले सूर्य नारायण के अलावा और कोई भी नहीं है। इसलिए उठते, बैठते, चलते, सोते, भोजन करते हुए सदा सूर्य नारायण का ही स्मरण करें। भक्ति पूर्वक उनकी आराधना में प्रवृत्त हो जाओ, जिससे जन्म, मरण आदि व्याधि से युक्त इस संसार समुद्र से तुम पार हो जाओगे।
Hello, Moto.
जो पुरुष जगत करता, सदा वरदान देने वाले, दयालु और ग्रहों के स्वामी श्री सूर्य नारायण की शरण में जाता है, वह अवश्य ही मुक्ति प्राप्त करता है। सुमंतु मुनि ने इस प्रकार पुनः कहा, हे राजन, प्राचीन काल में दिंडी को ब्रह्म हत्या लग गई थी। उस ब्रह्म हत्या के पाप को दूर करने के लिए उन्होंने बहुत दिनों तक सूर्य नारायण की आराधना और स्तुति की। उससे प्रसन्न होकर भगवान सूर्य उनके पास आए। भगवान सूर्य ने कहा, दिंडिन, तुम्हारी भक्ति पूर्वक की गई स्तुति से मैं अत्यंत प्रसन्न हूं, अपना अभीष्ट वर मांगो। तब दिंडी ने कहा, महाराज, आपने पधार कर मुझे दर्शन दे दिए, यही मेरे लिए बहुत बड़े सौभाग्य की बात है। यही मेरे लिए सर्वश्रेष्ठ वर भी है। पुण्यहीनों के लिए, पापियों के लिए आपका दर्शन सर्वदा दुर्लभ है प्रभु। आप सबके हृदय में स्थित हैं, अतः आप सबका अभिप्राय भी जानते हैं। जिस प्रकार हे प्रभु मुझे ब्रह्म हत्या लगी है, उसे तो आप जानते ही हैं। हे भगवान, अब आप मुझ प्रतिदिन सूर्य नारायण को अर्पित करता है, वह यज्ञ के फल को प्राप्त करता है। यज्ञ में बहुत सामग्रियों की अपेक्षा रहती है, इसलिए मनुष्य यज्ञ नहीं कर सकते, परंतु भक्ति पूर्वक दूर्वा से भी सूर्य नारायण की पूजा करने से यज्ञ करने से भी अधिक फल की प्राप्ति हो जाती है। इसलिए हे दिंडिन, गंध, पुष्प, धूप, वस्त्र, आभूषण तथा विविध प्रकार के नैवेद्य जो भी प्राप्त हो सके और जो तुम्हें प्रिय हो, उन्हें भक्ति पूर्वक सूर्य नारायण को निवेदित करो। तीर्थों के जल, दही, दूध, घी, शक्कर और शहद से उन्हें स्नान कराओ। गीत, वाद्य, नृत्य, स्तुति, ब्राह्मण भोजन, हवन आदि से भगवान को प्रसन्न करो, किंतु सभी पूजाएं भक्ति पूर्वक और विश्वास के साथ होनी चाहिए। मैंने भगवान सूर्य की आराधना करके ही सृष्टि की है। विष्णु उनके अनुग्रह से ही जगत का पालन करते हैं और रुद्र ने उनकी प्रसन्नता से ही इस सृष्टि की संहार शक्ति प्राप्त की है। ऋषिगण भी उनकी ही कृपा प्रसाद को प्राप्त कर मंत्रों का साक्षात्कार करने में समर्थ होते हैं। इसलिए हे दिंडी, तुम भी पूजन, व्रत, उपवास आदि से वर्ष पर्यंत भगवान सूर्य की आराधना करो, जिससे सभी क्लेश दूर हो जाएंगे और तुम शांति प्राप्त करोगे।
हरे कृष्णा। आज का अध्याय समाप्त हुआ। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी।